नमस्कार दोस्तों और स्वागत करता हूं हमारा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि
3000 Dollar Kitna Hota Hai इंडियन रुपए में।
तो देर ना करें, वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं इसकी आंसर। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो SCBRIBE करना ना भूले और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों dollar जो है कई सारे कंट्रीज के होते हैं, लेकिन मैं अमेरिका की करेंसी के बारे में बताऊंगा।
ये 3000 Dollar Kitna Hota Hai इंडियन रुपए में,
ये जानने के लिए पहले आपको एक dollar Kitna Hota Hai जानने पड़ेंगे। तो पहले बताता हूं आपको एक dollar Kitna Hota Hai. दोस्तों आज के डेट में एक यूएस dollar जो है इंडिया में देने से तिरासी रुपए मिलते हैं, यानी कि 83 Indian rupees. तो इसकी फ्लक्चुएट होते रहते हैं ये एक्सचेंज रेट, लेकिन आज की डेट एक यूनाइटेड स्टेट्स dollar India में देने से आपको तिरासी रुपए मिलेंगे।
तो ये 3000 Dollar आपको कितना देगा ये बताना होगा, राइट। ये 3000 Dollar Kitna Hota Hai इंडियन रुपए में, ये जानने के लिए हम 3000 इंटू 83 मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक dollar 83 रुपीज है ना। तो ये 3000 Dollar जब आप 83 से मल्टीप्लाई करते हो इसका आंसर क्या होता है आप खुद ही देख लीजिए। तो ये 3000 Dollar जब आप इंडिया में एक्सचेंज करते हो आपको मिलेंगे two lakh forty nine thousand Indian rupees. ये 3000 Dollar जब आप पाकिस्तान में एक्सचेंज करोगे आपको मिलेंगे eight lakh thirty two thousand five hundred Pakistani rupees. और ये 3000 Dollar जब आप बांग्लादेश पे एक्सचेंज करोगे आपको मिलेंगे three lakh twenty eight thousand five hundred Bangladeshi taka.
तो दोस्तों अगर आप लोगों को कहीं से इतना सारा पैसा मिलते तब आप क्या करते? क्या आप इसे बैंक में रख के फिक्स डिपॉजिट करते, या जमीन खरीदते, या घर खरीदते, या बहुत सारे गाड़ियां खरीदते? तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा जरूर। तो दोस्तों उम्मीद आपको इस वीडियो अच्छा लगा। ऐसे ही बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए SCBRIBE जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को और साइड में रहा बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। फिलहाल वीडियो को आज यहीं पे खत्म करते हैं। अपना ख्याल जरूर रखिएगा। Bye bye.